Good morning everyone. Today is your English grammar class. Here is your new chapter tenses. Tenses. The word tense means time. Tense का मतलब होता है टाइम, समय. ठीक है. Tense tell us the time when the action is done, will uh, the action is done, was done or will be done. मतलब ऐसे वर्ड्स सेंटेंस में जो आपको ये बताते हैं कि कोई भी एक्शन, कोई भी काम कब हुआ है, हुआ था या फिर होगा. ठीक है. There are three main tenses. तीन तरह के मेन मेन टेंसेस होते हैं. एक होता है आपका प्रेजेंट टेंस, एक होता है आपका पास्ट टेंस और एक होता है आपका फ्यूचर टेंस. ठीक है, ये आप इसके सेंटेंस देखो. जय प्लेज हॉकी, यानी कि जय प्ले हॉकी खेलता है. जय प्लेड हॉकी, यानी कि जय ने हॉकी खेला था. और Jai will be play hockey, यानी कि जय हॉकी खेलेगा. अब देखो इन्हें हम समझेंगे. In sentence one the verb plays denotes that then action is done in the present time, यानी कि इसमें हमें क्या पता चल रहा है कि वो जो इस इस सेंटेंस में जो एक्शन है यानी कि प्ले, वो हुआ है अभी प्रेजेंट में. Hence this word is said to be present tense, इसलिए इसे क्या बोलेंगे, present tense. In sentence second the verb played denotes that the action was done in the past time. Played से हमें पता चलता है, प्लेड का मतलब होता है पहले खेला था, मतलब पास्ट में हो चुकी है ये एक्टिविटी, तो this verb is said to be the past tense, तो इसे पास्ट टेंस की वर्ब बोलेंगे. Now the sentence third, the verb will play denotes that the action will be done in coming time और फ्यूचर टाइम. मतलब will be, will play यानी कि खेलेगा, मतलब आने वाले टाइम में खेलेगा. Hence this verb is said to be the future tense, इसलिए इसे क्या बोलते हैं, फ्यूचर टेंस बोलते हैं. ठीक है, the tenses are of three types, they are present tense, past tense and future tense. ठीक है, तीन तरीके के टाइप्स होते हैं टेंस के. अच्छा, टेंस के जो टाइप्स होते हैं वो भी फोर पार्ट्स में डिवाइड होते हैं, जैसे present simple tense, simple present tense, present continuous tense, present perfect tense और present perfect continuous tense. Same past, simple past, simple continuous, मतलब हर टेंस के फोर टाइप्स और होते हैं. अब सबसे पहले हम पढ़ेंगे the simple tense. Simple tense, ठीक है, सिंपल टेंस के तीनों फॉर्म, प्रेजेंट भी, पास्ट भी और फ्यूचर भी. Read the following sentence carefully. I write a letter, I wrote a letter और I shall write a letter. The verb write simply denotes कि यहाँ पे क्या दिख रहा है साफ कि ये काम अभी हुआ है, प्रेजेंट टाइम में हुआ है, इसलिए ये हो गया हमारा सिंपल प्रेजेंट टेंस. ठीक है, सेकंड सेंटेंस में जो रॉट दिया हुआ है वर्ब की सेकंड फॉर्म, वो उससे पता चल रहा है कि लिख चुका है वो लेटर, तो ये हो गया हमारा सिंपल पास्ट टेंस. और थर्ड सेंटेंस में लेटर लिखेंगे, है ना, तो ये क्या हो गया हमारा सिंपल फ्यूचर टेंस. ठीक है, the continuous tense. Continuous tense किसे बोलते हैं? I am writing a letter, जिसमें आपने सेंटेंस के लास्ट में रहा हूँ, रही थी या रहूँगी, ठीक है? जैसे I am writing a letter मैं एक लेटर लिख रहा हूँ मतलब काम अभी भी चल रहा है कंटिन्यू है, इसलिए इसे बोलते हैं continuous tense I was writing a letter मैं लेटर लिख रही थी, यानी कि पास्ट कंटिन्यूस और I shall be writing a letter यानी कि आपका हो गया ये फ्यूचर कंटिन्यूस ठीक है? नेक्स्ट है परफेक्ट टेंस परफेक्ट टेंस में होता है I have written a letter मैंने एक लेटर लिखा, ठीक है? मतलब आपका वर्क ऑलमोस्ट कंप्लीट हो चुका है, ठीक है? I had written a letter मैंने एक लेटर लिखा था और I will have written a letter मैं एक लेटर लिखूँगा, ठीक है? सेम इस सेंटेंस में वर्क कंप्लीट हो चुका है, इसलिए ये हो गया हमारा प्रेजेंट परफेक्ट टेंस यहाँ पे पास्ट में ये वर्क कंप्लीट हो चुका है, इसलिए इसमें आएगा present sorry past perfect tense और फ्यूचर में ये वर्क कंप्लीट होगा, इसलिए ये हो जाएगा हमारा फ्यूचर परफेक्ट टेंस ठीक है? Now study the care table carefully जो रूल्स मैंने आपको अभी तक समझाए हैं, उन्हीं को इन्होंने एग्जाम्पल के फॉर्म में आपके सामने दिया हुआ है। आप इसको अच्छे से देख सकते हो। प्रेजेंट पास्ट फ्यूचर तीनों टेंस हैं, जिनके ये तीन टाइप्स हैं सिंपल कंटिन्यूस और परफेक्ट ठीक है? तीनों टाइप्स में आपको सेंटेंस के डिफरेंस समझ में आएँगे, जैसे I play यानी कि मैं खेलता हूँ। I am playing यानी कि खेल रहा हूँ। I have played यानी कि खेला मैंने, ठीक है? पास्ट में I played मैंने खेला था। I was playing मैं खेल रहा था और I had played यानी कि मैं खेल चुका था, ठीक है? फ्यूचर में I shall play मैं खेलूँगा। I shall be playing मैं खेल रहा हूँगा या I shall have played यानी कि मैं खेल रहूँ, खेलूँगा, ठीक है? ये तीनों टाइप के आपको टेबल के फॉर्मेट में समझाए हैं। अच्छा नेक्स्ट थिंग is आपको यहाँ पर एक टेबल दी हुई है, इसमें आपको सिंपल प्रेजेंट टेंस में जो जो वर्ब्स यूज़ होती है हेल्पिंग वर्ब्स वो बताई हैं पास्ट टेंस में और फ्यूचर टेंस में। सिंपल प्रेजेंट टेंस में कौन कौन सी हेल्पिंग वर्ब्स यूज़ होती है? Is M और आर ठीक है? और आई ये आपको पता ही है हमारे सब्जेक्ट होते हैं I we you they he she it ठीक है? आई के साथ में हमेशा एन आता है वी यू दे के साथ में आर आता है और ही she it के साथ में इज़ आता है। सेम नेक्स्ट है हैज़ और हैव आई और वी यू और दे के साथ में have plural numbers के साथ में ही she it के साथ में हैज़ ठीक है? पास्ट में वॉज और वर आई और ही she it के साथ में वॉज और वी यू दे के साथ में वर सिंगुलर नंबर के साथ में वॉज और प्लूरल नंबर के साथ में वर ठीक है? आ, फिर है had I we you they इन सब के साथ में क्या आता है? पास्ट में हैड ठीक है? फ्यूचर टेंस में I we you I we के साथ में शैल बी और will be और you they he she it के साथ में will be ठीक है? नेक्स्ट है शैल हैव और will have आई और वी के साथ में शैल हैव और will have और you we you they he she it के साथ में will have ठीक है? ये टेबल्स आपको लर्न करनी है।